नमस्कार दोस्तों, आज हम School Software लॉन्च कर रहे हैं। ये अपडेटेड वर्जन है दोस्तों। हमारा स्कूल का सॉफ्टवेयर काफ़ी टाइम से हमने मार्केट में सप्लाई किया हुआ है, सॉल्यूशन दे रहे हैं। काफ़ी सारे स्कूल हमारा सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं। आज हम नया सॉफ्टवेयर लॉन्च कर रहे हैं, School Software, जिसका डैशबोर्ड पूरा डायनेमिक बना दिया है। डैशबोर्ड के ऊपर से ही जो भी ज़रूरी एक्सेस है वो मिल जाएगा। ये स्कूल के सॉफ्टवेयर को हमने हमारे वेबसाइट billing software dot guru के अंदर लॉन्च किया हुआ है। यहाँ स्कूल का पूरा हमारे पास पैकेज है, आप देखोगे school management software, academy, tuition class, university, library, pre school, H D school, corporate school, music academy, student ID card printing software. तो इतने सॉल्यूशंस है हमारे पास। हम school management software के ऊपर क्लिक करने से हमको पूरा डिटेल मिल जाएगा। यहाँ पर से ही पूरा सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो जाएगा। कैसे डाउनलोड करना है, इंस्टॉल करना है, उसका सेपरेट वीडियो लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये डाउनलोड करने का डायरेक्ट लिंक भी आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। सॉफ्टवेयर के मेन फीचर्स, मेन काम हमारा जिसको बोलते हैं objective of this software is to manage your school student list, उनके फीस को मैनेज करो, उनके एकेडमिक डेटा मैनेज करो, ये सब चीज़ें ये सॉफ्टवेयर में मैनेज हो जाएगी। तो हम देखते हैं सॉफ्टवेयर के अंदर, ये रहा हमारा software, school software. Master menu के अंदर ये देखो अकाउंट, अकाउंट ग्रुप, ये अकाउंटिंग में काम लगता है। इंक्वायरी फॉर्म और स्टूडेंट एडमिशन है। इंक्वायरी फॉर्म भी एडमिशन जैसा ही है, जहां पर कितने स्टूडेंट्स इंक्वायरी करके गए उसका भी डेटा रखना है तो रख सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए पूरा डिटेल आ गया। भाई मुझे क्लास वाइज देखना है कि सेवन्थ स्टैंडर्ड में कितने स्टूडेंट्स हैं, तो ये देखो सेवन्थ ए, सेवन्थ बी। आप सेक्शन वाइज भी इसको फिल्टर कर सकते हो। टोटल 66 स्टूडेंट्स है, पूरी डिटेल आ गई स्टूडेंट्स की। स्टूडेंट के नाम क्लिक करने से उसकी पूरी डिटेल, नेम, एड्रेस वगैरह आ जाता है दोस्तों। उसकी ऑफिस के दूसरी इंफॉर्मेशन होती है वो डिटेल डिस्प्ले हो जाती है, आधार कार्ड वगैरह पूरा डिटेल यहाँ पर से ही ये एक्सपोर्ट हो जाता है, इंपोर्ट हो जाता है। स्टूडेंट का एडमिशन कार्ड भी यहाँ पर से प्रिंट हो जाता है, बर्थ डेट यहाँ पर से पता चल जाती है, आइडेंटिटी कार्ड प्रिंट करना है तो वो भी यहीं पर से प्रिंट हो जाएगा। आईडी कार्ड, इसका भी हमने सेपरेट वीडियो बना के रखा हुआ है।
क्लोज करते हैं दोस्तों। मास्टर मेनू के अंदर आगे जाते हैं, fees head, fees head group and fees plan. तो आप यहाँ पर अलग-अलग स्टूडेंट के अलग-अलग फीस बना सकते हैं कि भाई फर्स्ट स्टैंडर्ड के अंदर हम एक से चार को पंद्रह हज़ार रुपया फीस लेते हैं। इस टाइप के फीस के स्ट्रक्चर आप डिफाइन कर सकते हो। अलग-अलग टाइप की फीस आती है तो वो आप बना सकते हो, केजी की, प्राइमरी की, सेकेंडरी की। वो क्वार्टरली लेते हैं, एनुअली लेते हैं, बाई मंथली लेते हैं, वन टाइम लेते हैं, वो डिफाइन कर सकते हो, कौन से महीने में ले सकते हो। पूरा फ्लेक्सिबल फीस स्ट्रक्चर है सॉफ्टवेयर के अंदर। रूट मास्टर है कि भाई बस चल रही है हमारी, अभी तो कोविड में दो साल से बंद है, लेकिन वो ऐसा सिचुएशन कोई लाइफ टाइम रहने वाला नहीं है। बस चालू होगी, वैन चालू होगी, स्कूल की बस के अंदर स्टूडेंट आता है, ये भी फीस के साथ अटैच हो जाता है, कौन से महीने में पेमेंट लेना है, भाई मंथली लेना है, फ्रीक्वेंसी क्या रखनी है। तो स्टूडेंट की जब फीस लेते हैं तो ये डिटेल भी ऐड हो जाती है। मास्टर में आगे चले जाते हैं, बस मास्टर ये देखो आ गया, रूट प्लान आ गया, क्लास सेक्शन हम डिफाइन कर सकते हैं भाई स्कूल के अंदर कितने स्टैंडर्ड्स है। Caste, category, house, house school maintain करता है तो ये भी हमारे सॉफ्टवेयर में अवेलेबल है। एक फैमिली में से दो तीन स्टूडेंट बच्चे पढ़ रहे हैं तो वो भी डिटेल डाल सकते हैं। आइटम्स, छोटी मोटी नोटबुक वगैरह की इन्वेंट्री, स्कूल बैग वगैरह की इन्वेंट्री मैनेज कर सकते हैं। यहाँ से मास्टर ओपन हो जाता है। Shift, list of holidays, user ID and organisation info. तो ये है मास्टर्स। अब हम एंट्रीज में चले जाते हैं। यहाँ fee receipt में चले गए, न्यू दबाया, ये देखो सर्च दबाया, स्टूडेंट के नाम से, स्टूडेंट के क्लास से, स्टूडेंट के सेक्शन से स्टूडेंट का नाम आ जाता है तुरंत ही। इस तरीके से उसका जो भी फीस वगैरह लेना है उसकी डिटेल आ जाती है दोस्तों। इसका बहुत ही फ्लेक्सिबल प्रिंट का फॉर्मेट हमने बनाया हुआ है जो इसी वेबसाइट के ऊपर यहाँ पर लिंक के अंदर अवेलेबल है। आप देखोगे, ये देखो, ये एक हाफ ए फोर साइज में दो स्लिप प्रिंट हो गई। Total fee, paid fee, balance fee, student का नाम, एड्रेस वगैरह आ जाता है। ये इस तरीके से स्टूडेंट की डिटेल भी आती है। यहाँ पर लोगो वगैरह प्रिंट करना है तो लोगो भी आ जाता है। ये रेवेन्यू स्टैंप वगैरह आपको डालना है तो वो भी डाल सकते हो। स्टूडेंट का जीआर नंबर, अलग-अलग फॉर्मेट हमने बना के रखा हुआ है। आपका खुद का लेटर पेड है उसके ऊपर प्रिंट करना है तो वो भी हो जाता है। तो fee receipt हो गई, फैमिली रिसिप्ट, मिसेलिनियस रिसिप्ट, फिर आएगा लाइब्रेरी।
ये देखो पूरा लाइब्रेरी का मॉड्यूल है। यहाँ पर आप एक्सेल में से बुक्स को इंपोर्ट भी कर सकते हो, एक्सपोर्ट भी कर सकते हो, लेबल भी प्रिंट कर सकते हो, नए बुक की एंट्री यहाँ पर कर सकते हो, भाई बुक का नाम क्या है, ऑथर क्या है, सब्जेक्ट क्या है, जो स्टूडेंट को हम इश्यू करते हैं, एडिशन, वॉल्यूम, देखो काफ़ी सारी डिटेल है। I S B N code भी है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड बारकोड नंबर, तो ये डिटेल आ जाती है। तो पूरा लाइब्रेरी का मॉड्यूल, इसका भी हमारा सेपरेट सॉफ्टवेयर है। लाइब्रेरी का पूरा मॉड्यूल इसी सॉफ्टवेयर से वर्क होगा दोस्तों। मटेरियल इश्यू स्टॉक परचेज, ये स्टॉक मैनेजमेंट के लिए है। गेट पास मैनेजमेंट भी अवेलेबल है कि भाई बाहर से विजिटर्स का जो भी डेटा रखना है, क्योंकि अभी स्कूल में सिक्योरिटी बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गई है, तो गेट पास मैनेजमेंट सिस्टम हमने रखा हुआ है। Document issue and demand bill printing, ये भी अवेलेबल है सॉफ्टवेयर के अंदर। अटेंडेंस का पूरा मॉड्यूल अवेलेबल है, ये देखिए डेट वाइज आपको अटेंडेंस मिल जाएगा। और आप अटेंडेंस लेना भी बहुत ही इजी है। आप डेट सिलेक्ट करो, यहाँ पर स्टैंडर्ड सिलेक्ट करो, सेक्शन सिलेक्ट करो, सभी स्टूडेंट के नाम आ जाते हैं और सीधा प्रेजेंट एब्सेंस ही दबाने का रहता है। तो ये भी एक बहुत ही बढ़िया फीचर है अटेंडेंस के अंदर। ये सब चीज कैसे एग्जीक्यूट करनी है उसके डिटेल वीडियो की लिंक और यूज़र मैनुअल पूरा हम इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल देंगे, जहां पर आप ये स्कूल का ये जो सॉफ्टवेयर देख रहे हैं यहीं पर से पूरा यूज़र मैनुअल भी सॉफ्टवेयर का ऑपरेट कर पाओगे। और ऐसे ही वीडियो के लिंक्स भी दे देंगे। तो आप सिर्फ ये इसके अंदर सिर्फ फीचर्स का ओवरव्यू करा रहे हैं। यहाँ पर टाइम टेबल है, देखो assign time table, periods, teachers period, teachers period या टीचर वाइज टाइम टेबल या क्लास वाइज टाइम टेबल। भाई फर्स्ट ए में ए सेक्शन में टाइम टेबल कैसा है, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, फ्राइडे, तो इस तरीके से पूरा टाइम टेबल आपका रेडी हो जाता है। देखो सॉफ्टवेयर के अंदर आपको सिर्फ टीचर वाइज डेटा डालना है कि भाई कौन सा टीचर कौन से डे को कौन सा पीरियड लेगा, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, एक क्लास में कितने पीरियड आएंगे, वो सब पूरा मास्टर का क्रिएशन भी यहाँ पर अवेलेबल है। अलग अलग सर्टिफिकेट प्रिंट कर सकते हो इसी सॉफ्टवेयर में से, school leaving certificate, student certificate, teacher certificate, leaving, present, सी काफ़ी सारी डॉक्यूमेंट्स है। आधार, आधार कार्ड करने के लिए जब स्टूडेंट जाते हैं तो उनको आ, ये डिमांड करते हैं कि भाई आप ये स्कूल में पढ़ते हो वैसा डिटेल लेके आओ, तो वो सब टाइप भी यहाँ पर से ही प्रिंट हो जाता है।
फाइनेंशियल अकाउंटिंग के अंदर आप देखोगे पेमेंट रिसिप्ट, ये दूसरे एक्सपेंसेस वगैरह करने के लिए है। बैंक का पूरा मैनेजमेंट हो जाता है जब स्टूडेंट फीस पे करता है या टीचर्स को सैलरी दे दी, स्कूल के अंदर कोई एसेट परचेस किया, तो वो सब अकाउंटिंग भी यहाँ से इसी तरीके से बैंक एंट्री में जाकर और क्विक पेमेंट में जाकर एंट्रीज हो जाती है दोस्तों। ये सब एंट्रीज का क्विक एक्सेस यहाँ पर है। जैसे मैंने एडमिशन लेना है तो मैंने एडमिशन पे क्लिक कर दिया, डैशबोर्ड के ऊपर ही यहाँ अटेंडेंस के ऊपर क्लिक किया, पूरा अटेंडेंस का मॉड्यूल खुल गया। यहाँ पर से एसएमएस भी हो जाते हैं पेरेंट्स को कि भाई ये स्टूडेंट आज नहीं आया है। ट्रांसपोर्ट की डिटेल आ गई, fee receipt आ गई। यहाँ पर क्लिक करने से सीधा रिसिप्ट का मॉड्यूल ओपन हो जाता है दोस्तों। टाइम टेबल का मॉड्यूल यहाँ पर से सीधा ओपन हो जाएगा भाई आज कौन से टीचर का कौन सा शेड्यूल है, तो आप ममता मैडम का नाम सिलेक्ट करके ओके करोगे, आपको तुरंत पता चल जाए कौन से दिन ये मैडम को कहाँ कहाँ उनका पीरियड अवेलेबल है। ये हो गया। अब हम डिस्प्ले में चले जाते हैं। ये सब रिपोर्ट्स का मेन मेनू है, काफ़ी सारे रिपोर्ट्स है। फर्स्ट पार्ट के अंदर फाइनल अकाउंटिंग रिपोर्ट्स है, फिर फीस रजिस्टर आ जाएगा। आप यहाँ पर डेट सिलेक्ट कर सकते हो, ओके का बटन दबा सकते हो। आप पुरानी डेट सिलेक्ट कर लो, भाई पिछले महीने का मुझे देखना है या दो महीने पहले का देखना है, ओके करोगे, आपको पूरा डेटा जितनी एंट्री की हुई है उसके हिसाब से यहाँ पर सॉफ्टवेयर दिखाता जाएगा। ये देखिए सभी रिपोर्ट का आप यहाँ सर्च में जाकर admission number wise, student name wise, class name wise, section wise, category wise आप मल्टी फिल्टर कर सकते हो सभी रिपोर्ट को। So active students, so discontinued students. तो इस तरीके से ये fee receipt रजिस्टर हो गया, fees head summary, fees dues list जो इम्पोर्टेंट है क्लास वाइज आ जाता है, डिटेल आता है, fees status report, defaulters list, balance fees report, yearly fees receivable report, demand register, fees card. भाई स्टूडेंट का मुझे देखना है तो तुरंत ही उसका नंबर या नाम टाइप करने से ही आपको यहाँ पर उसका पूरा कितना फीस कब पेमेंट किया है उसका प्रिंट निकल जाता है दोस्तों, पीडीएफ बन जाता है, व्हाट्सएप भी हो जाता है पेरेंट को तुरंत ही, तो क्लैरिटी आ जाती है। कोई स्टूडेंट यदि इंक्वायरी कर रहा है तो कितना फास्ट है reports. Fees card, class strength, class wise strength. तो आप यहाँ पर देखोगे फर्स्ट डे में कितने बॉयज़ है, कितनी गर्ल्स है, ये देखो सब डेटा आप जैसे ही सॉफ्टवेयर में एंट्री करोगे सब यहाँ पर इजीली एक्सेसिबल है। Receipt book, fees day book, head wise collection, fees structure, इन्वेंट्री के लिए स्टॉक इश्यू, स्टॉक परचेज और स्टॉक रजिस्टर बताता है, जहाँ पर हमने नोटबुक भाई परचेज की थी, कितनी स्टूडेंट को इश्यू की, कितनी पड़ी हुई है, उसका प्रिंट आउट निकल जाता है। Cash book, day book, ledger. Examination section है पूरा सॉफ्टवेयर के अंदर, जिसमें रिपोर्ट कार्ड, मार्क्स की एंट्री हो जाती है, टर्म की एंट्री आप कर सकते हो, स्टूडेंट वाइज कौन सा क्लास है, कौन सा सेक्शन है, कौन सा सब्जेक्ट के अंदर कौन सा असेसमेंट है, एफ ए है, एस ए है, उसकी कौन सी टर्म है, फर्स्ट टर्म, सेकंड टर्म, ये सब के मास्टर है। ये ऐसा नहीं कि ये हम बता रहे वही आएगा। आप जो जैसा आपका स्कूल का टेस्ट शेड्यूल है उस तरीके से, और मार्क्स भी, मार्क्स में एंट्री करनी है कि ग्रेड में उसका रिजल्ट दिखाना है, वो सब एंट्री भी सॉफ्टवेयर अपने आप बनाएगा एग्जाम मास्टर्स के अंदर, और उसका रिपोर्ट कार्ड बन जाएगा। देख देखो, term master, assessment master, class wise subject, grading system set settings, कि भाई असेसमेंट एफए के अंदर मुझे ग्रेडिंग सिस्टम के अंदर जाना है तो मैं मैक्सिमम मार्क्स कितना लगाऊंगा, मिनिमम मार्क्स कितना लगाऊंगा, कौन से सब्जेक्ट के अंदर मुझे मिनिमम कितना परसेंटेज लाया स्टूडेंट, मैक्सिमम कितना परसेंटेज लाया, तब मुझे ग्रेड क्या देना है, भाई सी ग्रेड देना है। तो इस तरीके से आप ये पूरा मास्टर भी बना सकते हो। तो फाइनल में ऐसे रिपोर्ट कार्ड पूरा जनरेट हो जाता है दोस्तों। इसके भी अलग-अलग फॉर्मेट है, आप जैसा कहो उस टाइप से 360 डिग्री पूरा क्रिस्टल रिपोर्ट के अंदर एडिटिंग हो जाता है। तो ये है रिपोर्ट कार्ड सिस्टम। तो पूरा एग्जामिनेशन का मॉड्यूल हो गया। यहाँ बर्थडे रिमाइंडर्स, दूसरे सारे टूल्स है, एडिशनल फील्ड है, फाइनेंशियल ईयर हम खुद सेट कर सकते हैं, और एसएमएस टेम्पलेट्स है जहाँ पर से हम स्टूडेंट के एसएमएस कैसे जाने चाहिए उसके टेम्पलेट सेट कर सकते हैं। तो ये है हमारा school management software दोस्तों। आप हमारी वेबसाइट billing software dot guru के ऊपर जाओ और इसका डेमो वर्जन डेमो डाउनलोड करो, पूरा सॉफ्टवेयर चेक करो, हमको व्हाट्सएप पे बताओ कोई दिक्कत आ रही है तो, और अच्छा लगे तो आप सिंगल यूज़र, मल्टी यूज़र, आपकी कैसी रिक्वायरमेंट है, आपके स्टूडेंट के डेटा कितने हैं, बड़ी स्कूल है, छोटी स्कूल है, उसके हिसाब से हम आपको अच्छा प्राइस देके आपका पूरा इम्प्लीमेंटेशन करके देंगे और पूरा साल आपको कभी भी ज़रूरत पड़ी हम पूरा सपोर्ट भी करते हैं और पूरा यूज़र मैनुअल डेट के ऊपर भी रखा हुआ है। आशा करता हूँ दोस्तों ये सॉफ्टवेयर आपको पसंद आया, अच्छा लगा, आप इसको डाउनलोड करेंगे। Thank you very much.